नमः। इस वीडियो में हम लोग एरर इन Measurement के बारे में पढ़ेंगे। सो, जब भी हम लोग Measurement लेते हैं तो कुछ ना कुछ एरर तो हो ही जाता है, उस एरर के बारे में जानेंगे, ठीक है, कि वो एरर क्यों हो रहा है एंड किस वजह से हो रहा है, उस एरर को कैसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो हम कितना भी एफर्ट लगा लें, डिस्पाइट आवर बेस्ट एफर्ट्स, कितना भी एफर्ट हम लोग लगा लें, जो भी मेजर्ड वैल्यू होगा एक क्वांटिटी का, वो कुछ ना कुछ अलग तो हो ही जाएगा उसके एक्चुअल वैल्यू से या ट्रू वैल्यू से। ये एक्चुअल वैल्यू ट्रू वैल्यू क्या है? ये वो वैल्यू है जो इन रियलिटी एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए कि अगर एक रॉड है, ठीक है, इस रॉड का कुछ ना कुछ Measurement तो होगा, कुछ ना कुछ एक्चुअल Measurement तो होगा, इन रियलिटी ये कितना लंबा है, ठीक है। तो लेट्स से कि हम लोग यहाँ लेंथ क्वांटिटी लेते हैं इसका, या वेट भी ले सकते हैं, तो वेट को लेते हैं, ठीक है। तो जब मैंने इसे मेजर किया, इसका, इसके वेट को मेजर किया W, तो W1 ले लेते हैं। पहली बार जब मैंने मेजर किया तो इसका वेट आया 5 kg, ठीक है। देन सेकेंड बार मेजर किया आया 5.01 kg, थर्ड बार मेजर किया आया 4.98 kg, ठीक है। तीन बार मेजर किया, तीनों बार अलग अलग वैल्यू मिला मुझे, ओके। इसका जो रियल था, इन रियलिटी जो इसका वेट था वो था 5 kg, ठीक है। अब सवाल ये उठता है कि क्या मुझे ट्रू वैल्यू पता चल सकता है? क्या मैं पता कर पाऊंगा ट्रू वैल्यू? कभी भी नहीं कर पाऊंगा। क्यों नहीं कर पाऊंगा? क्योंकि हमारे पास इंस्ट्रूमेंटल लिमिटेशन है। क्या है? Instrumental limitation. इंस्ट्रूमेंटल लिमिटेशन क्या होता है? ये ऐसी लिमिटेशन है जो हमें लिमिट कर, कर देती है किसी भी चीज़ का Measurement लेने के लिए, ठीक है। हम किसी भी चीज़ को एक्यूरेटली मेजर नहीं कर सकते। क्यों नहीं मेजर कर सकते? वही सेम चीज़ इंस्ट्रूमेंटल एरर के वजह से, ठीक है। तो इंस्ट्रूमेंट में कुछ ना कुछ एरर आता ही है जिसके वजह से हम नहीं कर पाते हैं। अब सिर्फ इंस्ट्रूमेंटल एरर नहीं है, और भी अदर फैक्टर्स होते हैं। एरर कितने तरह के होते हैं? बहुत तरह के होते हैं। तीन बेसिक तरह के एरर हैं, उन सबको हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो इस एरर के वजह से हमें एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पता चल पाता, ठीक है। अब ये जो एरर है ना, इस एरर को हम लोग physics में रिप्रेजेंट करते हैं डेल्टा से। डेल्टा एक छोटा सा ट्रायंगल, इसको हम लोग बोलते हैं डेल्टा, ठीक है। डेल्टा का मतलब होता है चेंज, डेल्टा का मतलब होता है चेंज। तो अगर कोई चीज चेंज को अगर हमें रिप्रेजेंट करना है तो चेंज को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं इस डेल्टा के हेल्प से, ठीक है। डेल्टा मीन्स चेंज और यहाँ डेल्टा का मतलब है एरर।
अब ये चेंज यहाँ पे लॉजिकल है, क्यों लॉजिकल है हम एक्सप्लेन करेंगे इस चीज़ को। देखिए एरर के बारे में क्या बोल रहा है, the difference in the true value of a quantity. ठीक है, जो ट्रू वैल्यू है क्वांटिटी का उसमें जो डिफरेंस होता है, लेकिन डिफरेंस किस चीज़ के लिए डिफरेंस, हमने जो मेजर किया और जो रियलिटी में था उसके बीच में जो डिफरेंस है, वो जो गैप है, उस गैप को हम लोग एरर बोलते हैं। ठीक है, तो देखिए रियल वैल्यू था W, हमने Measurement लिया W1, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा इसी डिफरेंस को हम लोग बोलेंगे एरर। ये एरर किसमें था? ये एरर तब आया जब हमने W1 किया, W1 measurement लिया, तो ये W1 का एरर है, एरर ऑफ वेट 1, है ना। जब हम लोग हम लोगों ने वेट को मेजर किया W1 के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जो भी Measurement हमने किया W1 5 kg, उसमें जो एरर आया उस एरर को हम लोग इस तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ठीक है, तो ये एरर क्या हो जाएगा, ये एरर हो जाएगा ट्रू वेट जो कि एक्चुअल वेट था माइनस जो Measurement हमने लिया। अब ये बेसिकली देखा जाए तो ये आपको क्या दिखा रहा है, एक तरह का चेंज ही तो है ना, कि कितना चेंज आया एक्चुअल वैल्यू में और मेजर्ड वैल्यू में चेंज कितना है। ठीक है, इसीलिए हम लोग इसको डेल्टा से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है क्या, आई होप ये समझ में आया होगा। तो बेसिकली यही एरर है। अब एरर के बारे में हम लोग देखते हैं कि जब हमने वेट वन लिया, ठीक है ना, पहली बार मेजर किया वेट को, तो मेरे पास आया फाइव के जी, है ना। तो यहाँ पे जो एरर होगा वो एरर कितना होगा, true value minus measured value, zero, zero का एरर है। तो क्या हमने ट्रू वैल्यू फाइंड कर लिया क्या यहाँ पे? मैंने तो बोला कि अभी तो हम ट्रू वैल्यू मेजर कर ही नहीं सकते, तो क्या हमने ट्रू वैल्यू मेजर कर लिया? नहीं, यहाँ हमने ट्रू वैल्यू मेजर नहीं किया। थोड़ा सा समझिए इस चीज को, ये जो Measurement है ये ट्रू वैल्यू नहीं है, ट्रू वैल्यू तो ये है, हम्म, तो फिर ये क्या है, ये मेजर्ड वैल्यू है। देखिए जो भी ट्रू वैल्यू है ना वो मुझे पता ही नहीं है कि ट्रू वैल्यू है क्या, मैं नहीं जानता इस बारे में। ट्रू वैल्यू क्या होता है हम कभी जान ही नहीं सकते। तो सच क्या है, जब हम उस चीज़ को जान ही नहीं पाएंगे तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि जो हमने मेजर किया है वही ट्रू है। ठीक है, जो भी आप मेजर किए फाइव के जी आपका आया Measurement के बाद, तो आप ये कैसे बता सकते हो कि फाइव ही के जी होगा, क्योंकि आपको ट्रू वैल्यू तो पता ही नहीं है। तो सर ट्रू वैल्यू आएगा कहाँ से, कैसे मिलेगा ट्रू वैल्यू? ट्रू वैल्यू हम लोग को निकालना पड़ता है, निकालेंगे कैसे, निकालेंगे कैसे नहीं देखेंगे उसको। अभी आप इतना समझ जाइए कि ट्रू वैल्यू निकालना पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो जो भी मेजर्ड वैल्यू है ये 5, वो एक मेजर्ड वैल्यू है, बाई चांस ट्रू वैल्यू के इक्वल आ गया, ठीक है, ओके। जो एरर था दूसरे बार, दूसरे बार जब हमने Measurement लिया तो कितना एरर आया, तो ट्रू वैल्यू 5 था और एरर, अ, जो Measurement था वो 5.01 था, तो मेरे पास एरर आया माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का, ये एरर आया। Then next third measurement में कितना एरर आया, ये आया 4.98 का Measurement था, सो 0.02 का एरर आया। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि एरर यहाँ पे 0, कोई, अ, साइन नहीं यहाँ पे 0 एरर आया है, एक नेगेटिव एरर आया है, एक पॉजिटिव एरर आया है। इसका मतलब कि जो एरर है, जो एरर है ये तीन हो सकता है, तीन तरह का, 0 भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। तो एरर कैन बी एनीथिंग, 0 भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, ठीक है ना। इतना समझने के बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और एरर के टाइप्स के बारे में पढ़ते हैं। तो बेसिकली तीन तरह के एरर हैं। एक को हम लोग बोलते हैं gross error, random error and then systematic error. अब आपको ज़्यादा कुछ इसमें नहीं जानना है, आप बस इतना समझिए कि तीन तरह के एरर्स हैं। अगर आपको कभी पूछ दिया जाए कि कितने तरह के एरर्स होते हैं, तो मोटा-मोटी तीन तरह के एरर हैं, gross error, random error, systematic error, ठीक है। ये ग्रॉस एरर क्या होता है? ह्यूमन ओवरसाइट के वजह से, ये हमारे ही कुछ मिस्टेक्स के वजह से जो एरर आ जाए, दैट इज ग्रॉस एरर, ठीक है। जैसे यहाँ पे एग्जांपल के लिए एक आदमी है, ये क्या कर रहा है, 23 को 28 रीड कर लिया। कुछ Measurement उसे लिखना था, कुछ रीडिंग्स लिखने थे, लेकिन उसे, उसने क्या किया, 23 को 28 रीड कर लिया। तो ये एरर किसके वजह से आया? ह्यूमन के वजह से, ठीक है ना। तो इस तरह के एरर्स जो होते हैं वो ग्रॉस एरर के अंदर आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका रैंडम एरर। रैंडम एरर कैसे एरर्स होते हैं? जो कि बार-बार आपको रैंडम रिजल्ट्स दे, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए आप कुछ एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर रहे हो एंड आपका टेम्परेचर वैरी कर रहा है। अब बेसिकली क्या है कि वो एक्सपेरिमेंट कुछ ऐसा एक्सपेरिमेंट है कि टेम्परेचर पे उसका वैल्यू डिपेंड कर जाएगा, जो भी रिजल्ट आएगा उसका टेम्परेचर पे डिपेंड कर जाएगा। तो मान लो कि आप रूम टेम्परेचर पे कर रहे हो, तो जब पहली बार आप एक्सपेरिमेंट किए तो टेम्परेचर था 22 डिग्री सेल्सियस, सेकेंड बार एक्सपेरिमेंट किए तो टेम्परेचर था 22.6 डिग्री सेल्सियस, थर्ड बार लिए तो आया 23 डिग्री सेल्सियस। अब ये बार बार टेम्परेचर चेंज हो रहा है, है ना। ऐसा कोई फिक्स आप प्रिडिक्ट तो नहीं ना कर सकते कि इस टाइम पे यही टेम्परेचर होगा, नहीं कर सकते। आप कंट्रोल कर सकते हो बहुत हद तक, लेकिन कंप्लीटली कंट्रोल नहीं कर पाओगे।
तो इससे जो वेरिएशन हो रहा है टेम्परेचर में, या हो सकता है कि कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट्स हों जिसमें वाइब्रेशन फैक्टर रह, रहेगा, तो बार बार वाइब्रेशन का अमाउंट अलग अलग हो जाएगा। कभी आप खुद ही टेबल को हिला दोगे, कभी कोई विंड आया, ठीक है ना, टेबल को हिला दिया, वाइब्रेशन जनरेट हो गया, कभी मान लो अर्थक्वेक ही आ गया तो वाइब्रेशन जनरेट हो गया। तो इस तरीके से जो एरर्स होते हैं, जो एरर जनरेट हो रहे होते हैं, उनको हम लोग रैंडम एरर्स बोलते हैं, ठीक है, जो कि अनप्रिडिक्टेबल फ्लक्चुएशंस होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो एरर है वो सिस्टमेटिक एरर्स हैं। सिस्टमेटिक एरर्स तीन तरह के होंगे, ठीक है, environmental error, observational error, instrumental error. अब इन्वायरमेंटल एरर, एरर के नाम से आपको समझ में आ रहा होगा, जो इन्वायरमेंटल फैक्टर के वजह से होगा that is environmental error. Observational error जो कि ऑब्जर्वेशन के गलती के वजह से होगा, गलत ऑब्जर्वेशन के वजह से होगा, दैट इज ऑब्जर्वेशनल एरर, ठीक है। इंस्ट्रूमेंटल एरर कैसा होगा, जो इंस्ट्रूमेंट, ये इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में ध्यान से पढ़िएगा। इंस्ट्रूमेंटल एरर क्या है कि इंस्ट्रूमेंट के वजह से, अब इंस्ट्रूमेंट किस तरीके से आपको एरर शो कर सकता है। कोई इंस्ट्रूमेंट आपने खरीदा, वो इंस्ट्रूमेंट जैसे आपने खरीदा बाय डिफॉल्ट जब उसे बनाया जा रहा होगा तो उसमें कुछ गलत तरीके से कॉम्बिनेशंस किए गए होंगे, या हो सकता है कि उसमें बाय डिफॉल्ट कोई फॉल्ट रहा होगा, बनाते वक्त ही कोई फॉल्ट डाल दिया गया होगा या फॉल्ट रह गया होगा, तो फिर वो कुछ एरर शो करेगा। उस तरह के एरर को हम लोग इंस्ट्रूमेंटल एरर कहते हैं। दूसरा रीजन ये भी हो सकता है कि बार बार इंस्ट्रूमेंट को यूज करते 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 क्या होता है कि वो घिस जाता है, उसमें कुछ जंक लग जाता है, है ना, तो उससे भी कुछ एरर्स जनरेट होते हैं, तो वो जो एरर होता है वो भी इंस्ट्रूमेंटल एरर में आता है, ठीक है। इतना जानने के बाद अभी हम लोग पढ़ेंगे एब्सोल्यूट एरर के बारे में, ठीक है ना। लेकिन इसे पढ़ने से पहले हम लोग एक चीज जानेंगे, क्या जानेंगे, फंक्शन के बारे में। फंक्शन के बारे में हम क्यों बता रहे हैं अभी जस्ट हम बताएंगे थोड़ी देर में, पता चल जाएगा आपको। लेकिन फंक्शन के बारे में थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है। तो फंक्शन होते क्या हैं, <clears throat> देखिए class 11 में ना <clears throat> आपको मैथ्स में फंक्शन पढ़ना है, ठीक है। फंक्शन को बहुत छोटे से अगर वे में समझा जाए तो एक मशीन समझिए, ठीक है, एक तरह का मशीन है। ये मशीन क्या करता है, ये कुछ इनपुट लेता है और ये कुछ आउटपुट देता है। जैसे मशीन देखो ना, पेपर बनाने का मशीन, उसमें आप कुछ बैम्बूज इनपुट डालोगे एंड आपको कुछ आउटपुट मिलेगा, पेपर, अच्छा पेपर आउटपुट है ना। तो आपने यहाँ पे कुछ डाला इनपुट एंड then कुछ आउटपुट मिला। ऐसे ही फंक्शंस भी होते हैं, जैसे कि स्क्वायर फंक्शन।
ठीक है, ये फंक्शन स्क्वायर फंक्शन है। स्क्वायर फंक्शन क्या करता है, कुछ इनपुट लेता है, इनपुट में कोई भी नंबर ले लेगा, कोई भी पॉजिटिव नंबर ले लेगा या कोई भी नेगेटिव नंबर ले लेगा, और आउटपुट क्या देगा, पॉजिटिव नंबर देगा। ठीक है, आउटपुट क्या देगा, कुछ परफॉर्म करेगा ऑपरेशन, कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करेगा एंड पॉजिटिव आउटपुट देगा। जो भी आउटपुट देगा वो पॉजिटिव होगा, नेगेटिव नहीं होगा। ठीक है, जैसे एग्जांपल के लिए अगर आप इसमें प्लस टू डालोगे तो प्लस फोर मिलेगा, माइनस टू डालोगे तो भी प्लस फोर ही मिलेगा, माइनस नहीं मिलेगा। ठीक है ना, तो स्क्वायर फंक्शन है। सेम उसी तरीके से स्क्वायर रूट फंक्शन होता है, क्यूबिक फंक्शन होता है, क्यूब रूट फंक्शन होता है। ठीक, अभी हम जिस फंक्शन के बारे में बात कर रहे हैं वो है मॉडुलस। ठीक है, कौन सा फंक्शन है, मॉडुलस फंक्शन। ये मॉड क्या करता है कि इसके अंदर आप कोई पॉजिटिव वैल्यू डालो या नेगेटिव वैल्यू डालो, इनपुट में आप जो भी डालोगे आउटपुट में आपको पॉजिटिव देगा। सेम नंबर रहेगा लेकिन पॉजिटिव निकाल के देगा। देखिए स्क्वायर के जैसा ही है, लेकिन स्क्वायर में तो नंबर्स चेंज हो जा रहे हैं ना। अगर आप प्लस टू डाल रहे हो तो आपको प्लस फोर मिल जा रहा है, स्क्वायर ये मल्टीप्लाई हो जा रहा है। लेकिन इसमें अगर आप प्लस टू डालोगे तो आपको प्लस टू मिलेगा, माइनस टू डालोगे तो प्लस टू मिलेगा। नंबर्स चेंज नहीं हो रहे हैं, बस वो माइनस का प्लस हो जाएगा, प्लस का प्लस ही रहेगा, तो आउटपुट हमेशा आपको पॉजिटिव मिलेगा। ठीक है, ये समझ गए होगे ना। ठीक है, अब हम लोग समझने का कोशिश करते हैं कि क्या है ये एब्सोल्यूट एरर। तो एरर के बारे में हम लोग समझे थे कि एरर क्या है। ये जो एरर है ये दो तरीके का हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, एंड ऑफ कोर्स ये जीरो भी हो सकता है, है ना। ये हम लोग जान रहे हैं, ये जीरो भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। अभी यहाँ पे एब्सोल्यूट एरर एरर बोल रहा है कि magnitude of the difference between the true value and the measured value of the quantity. किसी भी क्वांटिटी को हमने मेजर किया तो हम लोग वही सेम एग्जांपल लेके चलते हैं, ठीक है ना। कोई भी एक ब्लॉक है, इस ब्लॉक का जो एक्चुअल ट्रू वैल्यू है वो ट्रू वैल्यू हम लोग मान के चलते हैं कि W है, ठीक है, W is the true value. अब हमने कुछ Measurement लिया, W1, W1 measurement लिया, ठीक है, अभी हम वैल्यू नहीं लिख रहे हैं। W2 measurement लिया, W3 measurement लिया, W4 measurement लिया, W5 measurement लिया। बोलोगे सर ये ट्रू वैल्यू कहाँ से पता चलेगा? आप तो बोलते हैं ट्रू वैल्यू निकाल नहीं सकते, ट्रू वैल्यू हमें पता नहीं है, तो पता नहीं है तो फिर निकालेंगे कैसे? ट्रू वैल्यू हम लोग क्या करते हैं, एवरेज लेते हैं। जितना भी हमने Measurement लिया W1, W2, W3, W4, W5, इन सब का जब हम लोग एवरेज लेंगे तो हमें क्या मिलेगा, ट्रू वैल्यू के सबसे नज़दीक वाला नंबर मिलेगा, ठीक है। जैसे कि आपने कुछ मेजर किया, जैसे मान लेते हैं कि जो एग्जैक्ट वैल्यू था वो था सेवन, एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, एग्जैक्ट वैल्यू है सेवन, आपने कुछ मेजर किया वो आया सिक्स पॉइंट एट, फिर से मेजर किया आया सेवन पॉइंट वन, ठीक है, फिर से मेजर किया आया सिक्स पॉइंट नाइन। अब जब आप इन तीनों का एवरेज लोगे तो इन सबको ऐड करके क्या करोगे, थ्री से डिवाइड करोगे, ठीक है। तो इन तीनों का एवरेज क्या आएगा, देखो eighteen carry one then eighteen by three, so आ जाएगा सिक्स पॉइंट, सिक्स पॉइंट, ये एटीन ही आएगा क्या, एक बार चेक करते हैं, एटीन कैरी वन एट, अच्छा नहीं एटीन ही आएगा यहाँ पे, दिस इज एट ट्वेल्व ट्वेंटी आ जाएगा, राइट, ट्वेंटी पॉइंट सिक्स। तो ये हो जाएगा सिक्स पॉइंट टू नाइन थ्री। अब आप देखो ये जो वैल्यू था, ये जो वैल्यू था और ये जो वैल्यू था, ये तीनों सेवन से बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मतलब इधर उधर थे, लेकिन ये जो वैल्यू आया ये सबसे करीब है, इन सबसे नज़दीक है एक्चुअल वैल्यू के, है ना। आप देख पा रहे होगे ना, ये इससे भी ज़्यादा नज़दीक है, इससे भी ज़्यादा नज़दीक है, इससे भी ज़्यादा नज़दीक है, ठीक है। तो ये सेवन के ज़्यादा नज़दीक है कौन, जो मीन लिया हमने वो। तो हम लोग क्या करते हैं कि जब भी हमें ट्रू वैल्यू फाइंड करना होता है तो हम बहुत सारा Measurement ले लेते हैं, W one, W two, W three, W four, W five, W six, W seven, जितना Measurement लोगे उतना ज़्यादा ट्रू आपका रिजल्ट आने का चांस होगा, ठीक है ना। तो हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा Measurement लेते हैं, नौ दस Measurement ले लेते हैं, कभी कभी छः सात लेते हैं, उतना ज़्यादा नहीं लेते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में हम लोग नाइन टेन मेजरमेंट्स लेते हैं। एंड नाइन टेन मेजरमेंट्स लेने के बाद हम लोग उनका क्या करते हैं, एवरेज फाइंड कर लेते हैं। तो वो जो एवरेज हमें मिलता है वो एवरेज होता है ट्रू वैल्यू, ठीक है। एब्सोल्यूट एरर के बारे में बात करते हैं। ये जो भी ट्रू वैल्यू था, इस ट्रू वैल्यू को हम लोग डब्ल्यू से रिप्रेजेंट कर सकते हैं क्या? कर सकते हैं ना। देखिए जब आप इन सब का एवरेज लोगे ना तो ये आपका मीन आएगा, डब्ल्यू के ऊपर ऐसे लगा देंगे मीन, ये हो जाता है मीन। तो मीन वेट, मीन वेट क्या हो जाएगा, W one plus W two plus W three plus W four plus W five by five, ठीक है। तो क्या ये मीन वेट को ही हम ट्रू वैल्यू एज्यूम कर रहे हैं ना, एज्यूम कर रहे हैं ना। और ट्रू वैल्यू क्या था, डब्ल्यू। तो डब्ल्यू या डब्ल्यू मीन दोनों लगभग तो सेम ही होगा, अप्रॉक्सीमेटली इक्वल होगा, तो हम डब्ल्यू को डब्ल्यू मीन भी लिख सकते हैं, ठीक है, या बोल सकते हैं डब्ल्यू मीन को डब्ल्यू भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो जो भी एरर हम लोग फाइंड कर रहे हैं, जो एरर इसको इस डब्ल्यू वन को मेजर करने में जो एरर आया था, वो एरर हम लोग कैसे लिख सकते हैं, W mean minus W one, लिख सकते हैं क्या? जो भी हमारा मीन वैल्यू है वही तो मेरा ट्रू वैल्यू है ना, तो ट्रू वैल्यू में हमने सब्ट्रैक्ट किया जो हमारा Measurement था, तो हमें मिलेगा एरर W1 में, कि W1 में क्या एरर है। इस W मीन को हम W भी तो लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तो हम लोग इसको रीराइट कर लेते हैं। देखो आप नोट्स क्रिएट करते जाना, क्योंकि अब हम ना आपको Pdf नहीं प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। क्यों नहीं प्रोवाइड करेंगे? कि थोड़ा लेंदी हो जाता है, मेरे लिए भी टाइम टेकिंग हो जाता है। आप वीडियो से ही देख करके नोट्स बना लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। आप प्लीज़ नोट्स क्रिएट कर लेना खुद से, ठीक है। तो delta W one is equals to W minus W one. अच्छा, अगर मुझे एरर फाइंड करना होगा Measurement 2 में, तो हम कैसे फाइंड कर सकते हैं? W माइनस डब्ल्यू टू ऐसे फाइंड कर सकते हैं। सिमिलरली इसमें अगर एरर फाइंड करना है तो W माइनस डब्ल्यू थ्री करके फाइंड कर सकते हैं। तो ये तो मुझे पता है कि इस तरीके से हम एरर फाइंड कर सकते हैं, राइट। लेकिन एक चीज आप नोटिस करो, क्या यहाँ हम एब्सोल्यूट एरर के बारे में बात कर रहे हैं, एरर के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। तो एब्सोल्यूट एरर क्या होता है? ये एक, ये देखिए एरर जो है ना वो तीनों तरह का हो सकता है ना, जीरो भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, हो सकता है, ठीक है। एब्सोल्यूट एरर बोलने का मतलब कि हम क्या करते हैं कि जो भी एरर है उसको मॉडुलस फंक्शन में डाल देते हैं। तो अगर ये नेगेटिव होगा तो भी पॉजिटिव बन के निकलेगा, पॉजिटिव होगा तो भी नेगेटिव बन के निकलेगा। तो हमें एक नेट एरर मिल जाएगा कि टोटल एरर कितना आया मेरे पास। क्योंकि देखिए अगर हम लोग ऐसे ऐड करेंगे तो सिर्फ delta W one del plus delta W two plus delta W three ऐसे करके अगर ऐड करके एवरेज ले लोगे, ठीक है ना, तो नेट एरर तो आपको मिल जाएगा कि मोटा मोटी एरर कितना होना चाहिए। लेकिन कोई पॉजिटिव है कोई नेगेटिव है तो कोई एक दूसरे को कैंसिल कर देगा ना, तो एरर तो फिर मेरे पास रहेगा नहीं। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि मॉडुलस लेते हैं, ठीक है ना, कि हम सबको पॉजिटिव कन्वर्ट कर दें, सबको पॉजिटिव बना दें, ठीक है। तो डेल्टा डब्ल्यू वन जो होगा वो होगा एब्सोल्यूट एरर इन डब्ल्यू वन, ठीक है ना। एब्सोल्यूट एरर इन डब्ल्यू वन क्या हो जाएगा, डेल्टा डब्ल्यू वन, ओके। फिर उसी तरीके से डेल्टा डब्ल्यू टू हो जाएगा, absolute error in delta W two, ठीक है ना, okay. Absolute error W three, absolute error W four. तो जब भी हमें एब्सोल्यूट एरर फाइंड करना होगा, हम बेसिकली मैग्नीट्यूड को फाइंड करते हैं, हम साइन को नहीं देखते, ठीक है। तो हमें साइन से मतलब नहीं है, हमें बस मैग्नीट्यूड से मतलब है। तो मैग्नीट्यूड हमें कैसे मिलेगा, जब सबको हम पॉजिटिव में कन्वर्ट कर देंगे तब। <clears throat> सबके साइन पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएंगे, तो हम आसानी से उनको ऐड कर सकते हैं, राइट। <clears throat> तो ये था एब्सोल्यूट एरर, जहां आप एरर को मॉडुलस फंक्शन में डाल देते हैं। आई होप ये क्लियर होगा। तो अभी तक एक थोड़ा सा रिवीजन हम लोग ले लेते हैं वापस से, ठीक है, कि कोई भी ट्रू वैल्यू है उसको हम लोग W से रिप्रेजेंट कर रहे हैं वेट के टर्म में। आप कुछ भी वेरिएबल ले सकते हो, यहाँ हम लोग चलिए x ले लेते हैं कि x जो है वो मेरा ट्रू वैल्यू है, ठीक है। जो भी मेजर्ड वैल्यू है वो मान लेते हैं कुछ Measurement किया मैंने तो x1 आया, तो x1 क्या है, मेजर्ड वैल्यू। x1 में जो एरर होगा वो होगा डेल्टा x1, ठीक है ना, ये क्या है, ये एरर है, ठीक है। एब्सोल्यूट एरर क्या होगा, एब्सोल्यूट एरर क्या होगा, ये एब्सोल्यूट एरर होगा मॉडुलस ऑफ डेल्टा x1। तो ये क्या आपको यहां तक क्लियर है, true value, measured value, error, absolute error, चारों चीजें आपको यहां तक क्लियर होंगी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। ट्रू वैल्यू कहाँ है पता चल गया आपको, कैसे निकालते हैं कैसे नहीं निकालते हैं। एरर्स में भी पॉजिटिव और नेगेटिव, <clears throat> आपको बताया था मैंने कि कोई भी एरर पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। मीन एब्सोल्यूट एरर क्या होता है? मीन एब्सोल्यूट एरर जो है, मीन अर्थमेटिक मीन होता है। ये किसका अर्थमेटिक मीन होता है? Magnitudes of the absolute error in all the measurements of the quantity. जो भी एब्सोल्यूट एरर है उसके जो मैग्नीट्यूड्स हैं उनमें, ठीक है ना, जो भी एब्सोल्यूट एरर हैं, ठीक है ना, उनके मैग्नीट्यूड्स का जो अर्थमेटिक मीन होता है that is mean absolute error, ठीक है। तो एक छोटा सा एग्जांपल हम लोग लेते हैं। कोई एक ब्लॉक है, इस ब्लॉक का वेट मुझे नहीं पता, ठीक है ना, तो हम लोग क्या करते हैं, इसे मेजर करते हैं बहुत ही बार, ठीक है ना। तो पहली बार मेजर किए W1, आया मेरे पास टू किलोग्राम, टू नहीं थोड़ा सा लेते हैं ज़्यादा, टू पॉइंट फाइव के जी, ठीक है। दूसरा बार मेजर किए तो आया टू पॉइंट फोर के जी, तीसरा बार मेजर किए आया टू पॉइंट सिक्स के जी, फोर्थ बार मेजर किए आया टू पॉइंट फाइव के जी, फिफ्थ बार मेजर किए आया टू पॉइंट थ्री के जी।
ठीक है, कुछ इस तरीके से Measurement हमने लिया, फाइव मेजरमेंट्स लिया, ठीक है। अब इन पांचों Measurement, क्योंकि हमें ट्रू वैल्यू तो नहीं पता, तो ट्रू वैल्यू हमें अज्यूम करना पड़ेगा इन सब का एवरेज लेकर के, ठीक है ना। तो जो ट्रू वैल्यू होगा दैट इज डब्ल्यू, डब्ल्यू वो क्या होगा, W one plus W two plus W three plus W four plus W five upon five. So जो डब्ल्यू आ जाएगा मेरे पास वो आ जाएगा two point five plus two point four plus two point six plus two point five plus two point three divided by five. तो W is equals to चार छः आठ दस दस ग्यारह ग्यारह बारह बारह एंड देन ट्वेल्व पॉइंट थ्री। तो twelve point three by five. So W का वैल्यू यहाँ से मेरे पास निकल के आएगा टू पॉइंट फोर सिक्स, ठीक है। अभी देखिए हमारा Measurement जो था वो टू सिग्निफिकेंट फिगर पे था, है ना, टू सिग्निफिकेंट फिगर पे था, और हमारा यहाँ पे जो वेट आ रहा है वो कितने आ रहा है, थ्री सिग्निफिकेंट फिगर पे आ रहा है। तो आपको ध्यान रखना है इस चीज़ का, हमें इसे क्या करना है, राउंड ऑफ करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो जो हमारा वैल्यू होगा, मीन वैल्यू जो होगा, जो हमारा ट्रू वैल्यू होगा वो क्या हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव हो जाएगा, ठीक है, टू पॉइंट फाइव हो जाएगा हमारा मीन वैल्यू, ठीक है। चलिए, तो अब हम अभी हम लोग क्या किए, अपना मीन वैल्यू निकाल लिए, डब्ल्यू आ गया टू पॉइंट फाइव की। अब ये मेरा ट्रू वैल्यू है, ठीक है, this is my true value. इसी के बेसिस पे हम लोग एरर कैलकुलेट करेंगे। तो W1 को मेजर करने में कितना एरर आया था, W1 को मेजर करने में मेरे पास एरर आया जीरो का, 2.5 माइनस टू पॉइंट फाइव, क्योंकि ट्रू वैल्यू कितना था 2.5 और W1 का भी Measurement था 2.5, तो एरर आया जीरो का। ओके, वेट टू, दूसरी बार जब हमने मेजर किया तो कितना एरर आया, 2.5 minus two point four that is one zero point one, इतना का एरर आया। तीसरी बार Measurement किया तो आया 2.5 minus two point six that is minus zero point one. Fourth time measurement लिया तो 2.5 minus two point five that is zero. Fifth time measurement लिया तो आया 2.5 minus two point three that is zero point two. तो ये सारे Measurement थे, एरर थे जो हमारे मेजरमेंट्स में आए। तो हम बोलेंगे कि इनका जो अर्थमेटिक मीन होगा, इनका जो अर्थमेटिक मीन होगा, इसी को हम लोग बोलेंगे मीन एब्सोल्यूट एरर।
ठीक है, तो एब्सोल्यूट एरर पहले फाइंड करना होगा, ठीक है ना। तो इसका एब्सोल्यूट एरर क्या हो जाएगा, डेल्टा डब्ल्यू वन। इसका एब्सोल्यूट एरर क्या हो जाएगा, डेल्टा डब्ल्यू टू। इसका एब्सोल्यूट एरर क्या हो जाएगा, डेल्टा डब्ल्यू थ्री। इसका एब्सोल्यूट एरर क्या हो जाएगा, डेल्टा डब्ल्यू फोर। इसका क्या हो जाएगा, डेल्टा डब्ल्यू फाइव। ये किसके बराबर हो जाएगा, जीरो। ये कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन। ये कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन। नेगेटिव था लेकिन mod of delta W three क्या कर देगा, इसको पॉजिटिव कर देगा। देन ये कितना हो जाएगा, जीरो। ये कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट टू। ठीक है, तो mean absolute error, mean absolute error क्या होगा, डेल्टा डब्ल्यू वन जो होगा that is mean absolute error. ये मीन एब्सोल्यूट एरर, ये मीन एब्सोल्यूट एरर, अच्छा सॉरी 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 सॉरी, इस तरीके से नहीं रिप्रेजेंट करेंगे मीन एब्सोल्यूट एरर को। एब्सोल्यूट एरर जो होगा वो ये है, लेकिन जो मीन होगा वो होगा डेल्टा डब्ल्यू के ऊपर ये, ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे। ये जो मीन एब्सोल्यूट एरर है वही मेरा फाइनल एरर होगा कि मोटा मोटी टोटल कितना एरर होना चाहिए। ठीक है, तो ये जो मीन एब्सोल्यूट एरर होगा वो इन सब का समेशन, मतलब इन सब का क्या होगा, मीन होगा। तो ये हो जाएगा delta W one plus delta W two plus ऐसे ऐसे करते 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 कहाँ तक जाएंगे, डेल्टा डब्ल्यू फाइव तक, एंड इसको डिवाइड कर देंगे फाइव से। तो ये आ जाएगा zero plus zero point one plus zero point one plus zero plus zero point two by five. तो यहाँ से ये पता चल रहा है कि डेल्टा डब्ल्यू मीन, ठीक है ना, जो मीन एब्सोल्यूट एरर है वो कितना हो जाएगा, जीरो जीरो तो जीरो रहेगा, zero point two plus zero point two zero point four by five, तो जीरो पॉइंट फोर अपॉन फाइव ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो एट। ये मेरा मीन एब्सोल्यूट एरर है। इसे वापस हम लोग राउंड ऑफ करेंगे कितने, टू सिग्निफिकेंट फिगर तक, राइट। तो ये टू सिग्निफिकेंट फिगर है, तो टू सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करने के लिए एक और जीरो यहाँ पे लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी मेरे पास जो मीन एब्सोल्यूट एरर आया वो आया जीरो पॉइंट जीरो एट जीरो, ये, ठीक। तो कोई भी क्वांटिटी, मतलब इसे, इसके Measurement को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसके Measurement का हम लोग लिख सकते हैं कि जो फाइनल वेट होगा इस ब्लॉक का, ये फाइनल वेट जो होगा वो 2.5 प्लस माइनस 0.08 ये होगा।
मतलब हो सकता है कि ये 0.08 ज़्यादा हो या हो सकता है कि 0.08 कम हो, ठीक है क्या। तो ये इसका फाइनल Measurement होगा। तो इसी तरीके से हम लोग लिख-, लिखते हैं, किसी भी क्वांटिटी का अगर फाइनल Measurement लिखना है तो जो उसका मीन एब्सोल्यूट एरर है उसको हम लोग थोड़ा बढ़ा के या घटा के लिखते हैं कि उतना ज़्यादा भी हो सकता है और उतना कम भी हो सकता है, हम श्योर नहीं हैं कि उतना ही होगा। ये मैक्सिमम कितना हो सकता है इसका वेट, इसका वेट मैक्सिमम होता है 2.5 प्लस 0.08, इतना मैक्सिमम हो सकता है, यानी कि 2.58। ज़्यादा से ज़्यादा इसका वेट इतना होगा। कम से कम कितना हो सकता है, कम से कम आपका इसको सब्ट्रैक्ट कर दो तो आपका हो जाएगा ये, कम से कम इतना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा इतना होगा। इन दोनों के बीच में लाई करेगा। जो भी इस वेट का ब्लॉक, इस ब्लॉक का जो भी वेट होगा वो इन दोनों के वैल्यू के बीच में लाई करेगा, ठीक है। इसका मतलब यही है, यही समझाना चाह रहा है। चलिए अब हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। हाँ, तो मैं यही आपको बता रहा था कि जो भी मीन एब्सोल्यूट एरर है, है ना, वो ये है, ठीक है। कोई, कोई भी अगर Measurement है, ये ए एम, ए एम क्या है, मीन, मीन वैल्यू जो हम लोगों ने निकाला था, तो ये ट्रू वैल्यू है। तो ट्रू वैल्यू में मैक्सिमम जो एरर होगा वो ऐड कर देंगे और जो एरर मैक्सिमम हमने निकाला था उसे सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो जो भी Measurement होगा वो इनके बीच में लाई करेगा, ठीक है ना। तो जो भी फाइनल Measurement होगा ए एम, है ना, उस ब्लॉक का जो भी Measurement, जो भी उसका मेजर्ड वैल्यू होगा, वो मेजर्ड वैल्यू, उसका जो रियल वैल्यू होगा कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा, वो plus minus delta A mean, यहाँ से यहाँ तक लाई करेगा। ज़्यादा से ज़्यादा इतना हो सकता है, कम से कम इतना हो सकता है। I hope आपको ये क्लियर होगा। एक और एग्जांपल समझते हैं कि अगर एक कोई रॉड है, इसका अगर, अ, जो मीन वैल्यू आ रहा है आपका लेंथ का, तो जो ट्रू वैल्यू है लेंथ का, जो हमने बार बार कैलकुलेट करके जो मीन निकाला, देन मीन निकालने के बाद जो ट्रू वैल्यू निकला वो अगर मान लेते हैं 10 सेंटीमीटर है, और जो एरर निकला इसमें, ये एरर का जो मीन था वो मान लेते हैं कि 0.01 सेंटीमीटर है, तो हम बोल सकते हैं कि जो फाइनल Measurement होगा इसका, जो फाइनल Measurement होगा ये कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा, ये 10 प्लस माइनस 0.01 सेंटीमीटर, इस तरीके से लिखेंगे। मतलब ये ज़्यादा से ज़्यादा 10.001, सॉरी ज़्यादा से ज़्यादा, अरे ज़्यादा से ज़्यादा 10.01 सेंटीमीटर होगा और कम से कम कितना हो सकता है, कम से कम हो सकता है ये, इसमें सब्ट्रैक्ट कर देंगे सो 9.99 सेंटीमीटर। तो कम से कम ये इतना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा ये इतना होगा, ठीक है, मतलब इन दोनों के बीच में लाई करेगा। आई होप आपको ये क्लियर होगा। रिलेटिव एरर, देखिए अभी थोड़ा सा हम लोग वापस से कंसेप्चुअलाइज कर लेते हैं चीज़ों को, ठीक है ना, वापस से। तो जो भी हमारे पास ट्रू वैल्यू है उसे हम लोग रिप्रेजेंट कर लेते हैं x से, ठीक है ना, x मीन बोलिए या x बोलिए, ये क्या है, ये है ट्रू वैल्यू, ठीक है। जो भी हमने Measurement किया x1, ये क्या है, ये है मेजर्ड वैल्यू, ठीक है। डेल्टा x1 ये क्या है, एरर है, error in x1, x1 को मेजर करने में जो एरर आया वो, ठीक है। डेल्टा x1, मॉड के अंदर डाल देंगे तो ये आ जाएगा absolute error in x1। x1 का जो एब्सोल्यूट एरर है बेसिकली उसका मैग्नीट्यूड कितना है, उसको साइन को हटा के देखा जाए तो क्या नंबर है, that is magnitude of error. तो ये जो मैग्नीट्यूड है वो रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अगर हम x मीन लिख रहे हैं तो ये ट्रू वैल्यू वही रिप्रेजेंट कर रहा है, हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, ठीक है। देन अगर हम लोगों ने लिखा है डेल्टा एक्स मीन तो ये क्या कर रहा है, जितने भी एरर्स थे उनके एब्सोल्यूट एरर के एवरेज को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है ना। तो ये क्या है, मीन ऑफ एब्सोल्यूट एरर्स, ये क्या है, मीन ऑफ एब्सोल्यूट एरर्स। ये सारी चीजें नोट करोगे आप लोग, ठीक है, मीन ऑफ एब्सोल्यूट एरर्स। तो आई होप ये सारी चीजें आपको कंफर्म क्लियर हैं, ठीक है ना। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक आता है दैट इज रिलेटिव एरर और फ्रैक्शनल एरर। ये रिलेटिव एरर क्या है, ये एक तरह का रेशियो है। किसका रेशियो है, मीन एब्सोल्यूट एरर का टू द मीन वैल्यू और ट्रू वैल्यू। तो ट्रू वैल्यू को हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ट्रू वैल्यू को रिप्रेजेंट करते हैं एक्स से, ठीक है। और मीन एब्सोल्यूट एरर को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं मीन एब्सोल्यूट एरर को ऐसे, ठीक है। तो इन दोनों का जो रेशियो है, इस रेशियो को हम लोग क्या बोलते हैं, देखिए आप ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हो और ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हो डेल्टा एक्स, ठीक है, दोनों तरीका है। अगर आप एक्स को मतलब मीन वैल्यू को, जो भी ट्रू वैल्यू है, इस ट्रू वैल्यू को अगर आप ऐसे रिप्रेजेंट कर रहे हो तो जो इसका एरर होगा वो आप ऐसे रिप्रेजेंट करोगे, नेट एरर, ठीक है ना।
अगर आप ऐसे रिप्रेजेंट कर रहे हो ट्रू वैल्यू को तो जो एरर होगा वो आप ऐसे रिप्रेजेंट करोगे। तो दोनों तरीके से आप रिप्रेजेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इसी रेशियो को हम लोग बोलते हैं रिलेटिव एरर, ठीक है। तो रिलेटिव एरर बोलने का मतलब क्या है कि एक तरह का रेशियो है किसका, मीन एब्सोल्यूट एरर का अपने ट्रू वैल्यू से। क्या रिलेशन है, उस रिलेशन को बेसिकली ये दिखा रहा है, ठीक है ना। तो ये एक रेशियो है, इसी को हम लोग फ्रैक्शनल एरर भी कहते हैं। क्लियर, ठीक। नेक्स्ट है परसेंटेज एरर। अब देखिए परसेंटेज का क्या कंसेप्ट है कि जो भी रिलेटिव या फ्रैक्शनल एरर होता है उसको जब हम लोग परसेंटेज के फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं। अच्छा, परसेंटेज होता क्या है? ये परसेंटेज ना एक तरीका है लिखने का, किसको, फ्रैक्शन को लिखने का, ठीक है। अब जैसे कि देखा जाए तो ये क्या है, एक तरह का फ्रैक्शन ही तो है ना, डेल्टा एक्स बाय एक्स एक रेशियो है, मतलब एक तरह का फ्रैक्शन है। इसी फ्रैक्शन को हम जब परसेंटेज के फॉर्म में लिखेंगे, परसेंटेज के फॉर्म में कैसे लिखते हैं, इसको 100 से अगर मल्टीप्लाई डिवाइड कर दें तो कोई दिक्कत है क्या? हमने कुछ नहीं किया ना, 100 से बस मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा कि delta x by x into hundred और नीचे वाला जो 100 है इंटू वन बाई हंड्रेड, थोड़ा मैं ओपन करके दिखा दे रहा हूँ, ठीक है ना। इसको हम लोग लिख सकते हैं delta x by x into hundred and ये जो आपको दिख रहा है इसी को हम लोग बोलते हैं परसेंटेज। क्या बोलते हैं? परसेंटेज। परसेंटेज का मतलब होता है आउट ऑफ हंड्रेड, परसेंटेज का मतलब होता है आउट ऑफ हंड्रेड, मतलब हंड्रेड में कितना, ठीक है। तो परसेंटेज एरर कुछ नहीं है, ये वही रिलेटिव एरर है, बस इसको परसेंटेज के फॉर्म में लिखा गया है, ठीक है ना। Percentage is also a type of fraction, लेकिन उसका बस फॉर्मेट अलग होता है लिखने का, ठीक है। सो एक बार वापस से हम यहाँ पे लिख देते हैं delta x by x into hundred percent, ये परसेंटेज एरर का फॉर्मूला हो गया, ठीक है। आई होप क्लियर होगा। तो ये आपका रिलेटिव एरर है, रिलेटिव एरर, और ये क्या है आपका परसेंटेज एरर, ठीक है। परसेंटेज एरर पता है, रिलेटिव एरर फाइंड कर सकते हैं, रिलेटिव एरर पता है, परसेंटेज एरर फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि दोनों सेम ही चीजें हैं, बस लिखने का फॉर्मेट अलग है, बस इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया और कुछ नहीं, ठीक है।
नेक्स्ट है प्रोपगेशन ऑफ एरर। एरर का प्रोपगेशन मतलब कि एरर किस तरीके से बढ़ता है, किस तरीके से आगे चलता है, ठीक है। देखिए एरर अगर किसी क्वांटिटी में है, ठीक है ना, तो आप जब किसी और से उसको ऐड करोगे ना तो वो एरर बड़ा होगा, ठीक है। अब दो चीज़ें आपने मेजर किए हैं, ठीक है ना, दो सॉरी दो चीज़ों को आपने मेजर किया, एक चीज़ ये, एक चीज़ ये। अब मेजर तो हमेशा जब भी हम लोग कुछ मेजर करते हैं एरर तो उसमें रहता है। तो आपने अगर इसे मेजर किया तो इसमें भी कुछ एरर था, इसे मेजर किया इसमें भी कुछ एरर था, इन दोनों को जब आप जोड़ोगे तो एरर भी जुड़ेंगे, तो एरर भी बढ़ेगा, ठीक है ना। तो एरर जो है वो प्रोपेगेट करता है, मतलब इंक्रीज करता है या डिक्रीज करता है डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन, ठीक है। तो सम जब हम लोग करते हैं किसी दो क्वांटिटी का तो एरर का क्या होता है, एरर किस तरीके से जुड़ता है, एरर को हम लोग डिफरेंस, डिफरेंस में किस तरीके से जोड़ते हैं, एरर में एरर जब हम लोग किसी दो क्वांटिटी को प्रोडक्ट करते हैं तो एरर का क्या होता है, जब डिवाइड करते हैं तो एरर का क्या होता है, जब पावर लेते हैं तो एरर का क्या होता है, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले हम लोग समझेंगे कि जब हम लोग दो क्वांटिटी को सम करते हैं तो एरर का क्या होता है। तो चलिए अज्यूम करते हैं कि मेरे पास कोई एक क्वांटिटी है, ठीक है ना, तो उसके Measurement को हम लोग कुछ इस तरीके से लिखे हैं, x plus minus delta x। दूसरा क्वांटिटी है जिसके Measurement को हम लोग लिखे हैं y plus minus delta y। ये दो तरह का Measurement हमने लिया। अब जब इन दोनों को हम लोग ऐड करेंगे तो क्या होगा, तो ऐड करने में क्या होता है ना कि एरर्स भी ऐड हो जाते हैं, ठीक है। ये हो जाएगा x plus y and then plus minus delta x plus delta y, ये आपका फाइनल एरर होगा, ठीक है। तो एरर भी क्या हो जाता है, ऐड हो जाता है। जैसे एग्जांपल के लिए कि अगर आपके पास दो रॉड्स हैं, एक ऐसा और एक ऐसा, इसका लेंथ मान लेते हैं कि 5 प्लस माइनस 0.1 है, कुछ Units सेंटीमीटर मान लेते हैं, और इसका है 6 प्लस माइनस 0.2 सेंटीमीटर्स। देन जब आप, आप इन दोनों को फाइनली ऐड करेंगे तो आपके पास आ जाएगा 11 प्लस माइनस 0.3 सेंटीमीटर। ये दोनों ऐड हो गए एंड देन एरर्स भी ऐड हो गए। तो आपका जो मैक्सिमम एरर इसमें आ सकता है वो मैक्सिमम एरर क्या आएगा, इन दोनों एरर का समेशन यानी कि delta x plus delta y, ये आपका मैक्सिमम एरर होगा और यही आपका मिनिमम एरर भी होगा, but with opposite sign, minus delta x minus delta y, so that is equals to minus delta x plus delta y. तो ये आपका मिनिमम एरर है। तो मिनिमम एरर मैक्सिमम एरर दोनों सेम होते हैं समेशन में, दोनों को सिंपली ऐड कर दिया जाता है, ठीक है। एक छोटा सा एग्जाम्पल इस चीज को लेकर के, जो लेंथ है रेक्टेंगल का वो मेजर किया गया 10 सेंटीमीटर और इसमें अनसर्टेनिटी, अनसर्टेनिटी का मतलब होता है एरर, इसका मतलब है एरर। तो जो एरर है वो प्लस माइनस 0.1 सेंटीमीटर का है, मतलब ये 0.1 सेंटीमीटर ज़्यादा भी हो सकता है, 0.1 सेंटीमीटर कम भी हो सकता है। जो विड्थ है उसे मेजर किया गया 5 सेंटीमीटर और इसमें जो एरर था वो कितना था, प्लस माइनस 0.2 सेंटीमीटर का, मतलब ये 5.2 सेंटीमीटर भी हो सकता है, 4.8 सेंटीमीटर भी हो सकता है, 0.2 ज़्यादा 0.2 कम, पॉसिबिलिटी है। एग्जैक्टली मुझे नहीं पता कितना है कितना नहीं है, बट इतना हो सकता है। तो पूछ रहा है कि कितना सर्टेनिटी होगा, अनसर्टेनिटी होगा, कितना एरर होगा अगर हम पेरीमीटर कैलकुलेट करेंगे इस रेक्टेंगल का। इस रेक्टेंगल के पेरीमीटर कैलकुलेट करने पे क्या एरर जनरेट होगा। तो पेरीमीटर होता क्या है, पेरीमीटर होता है two L plus B, length plus breadth. तो बेसिकली हम लोग लेंथ और ब्रेथ को ऐड कर रहे हैं, है ना, तो ये एडिशन है। तो एडिशन में क्या होता है कि एरर भी क्या हो जाता है, सम हो जाता है। तो मैक्सिमम एरर क्या होगा, अनसर्टेनिटी पूछना पूछ रहा है ना। तो 2 लेंथ कितना है मेरे पास, 10.0 प्लस माइनस 0.1, ठीक है। आ, इसको हम लोग ऐसे लिख लेते हैं, दिस वन प्लस ब्रेथ कितना है 5.0 plus minus 0.2, this much centimetre. ये हो जाएगा 2, इन दोनों को हम लोग ऐड कर देंगे, सो 10 plus 5 15.0 and then error भी ऐड हो जाएगा, दिस विल बिकम 0.3, ठीक है। देन ये क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा, so this will become 30.0 plus minus 0.6 centimetre. तो ये मेरा फाइनल आंसर होगा कि टोटल अनसर्टेनिटी इतना है पेरीमीटर के कैलकुलेशन में, ठीक है ना, कि जब भी पेरीमीटर हम लोग कैलकुलेट करेंगे इस Measurement के साथ तो मुझे ये एरर मिलेगा, ठीक है। आई होप ये आपको क्लियर होगा। मैक्सिमम एरर 0.6 सेंटीमीटर, तो जो पेरीमीटर होगा वो कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा 30.6 सेंटीमीटर हो सकता है पेरीमीटर, ज़्यादा से ज़्यादा, मतलब इससे तो बड़ा नहीं होगा, इससे छोटा ही होगा, और इससे बड़ा होगा, किससे बड़ा, 30.0 माइनस 0.6।
इससे तो बड़ा ही होगा, तो ये हो जाएगा 29.4 सेंटीमीटर। तो 29.4 सेंटीमीटर से बड़ा होगा बट 30.6 सेंटीमीटर छोटा होगा, मतलब इन दोनों के बीच में कहीं लाई करेगा। आई होप ये क्लियर हो गया होगा आपको, राइट। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं डिफरेंस में, ठीक है। डिफरेंस में भी वही सेम चीज़ है, ठीक है, डिफरेंस में भी वही सेम चीज़ होता है। अगर कोई Measurement है x प्लस डेल्टा x और दूसरा Measurement है y प्लस डेल्टा y, तो जब इन दोनों का डिफरेंस लेते हैं तो x, x plus delta x minus y plus delta y, ठीक है, प्लस माइनस में है, तो x माइनस वाई और जो एरर आ जाएगा वो plus minus delta x plus delta y, यही आएगा, सेम ही चीज आएगा, ठीक है। तो समेशन में और डिफरेंस में ये दोनों सेम ही चीज़ें होती हैं। जैसे एग्जांपल के लिए अगर कोई Measurement है, लेट्स से कि 5 प्लस माइनस 0.2 एंड दूसरा Measurement है 4 प्लस माइनस 0.1, ठीक है, तो हम बोलेंगे कि इसका जो मैक्सिमम एरर हो सकता है वो कितना हो सकता है, 0.2 प्लस 0.1 दैट इज 0.3। अभी आप इसमें देखिए कि ये जो दो मेजरमेंट्स थे 5 प्लस माइनस 0.2 एंड 4 प्लस माइनस 0.1, इसमें आपका मैक्सिमम एरर 0.3 क्यों आया? ये मैक्सिमम आएगा कब? क्योंकि हम लोग डिफरेंस ले रहे हैं ना, तो डिफरेंस ले रहे हैं तो इन दोनों का जब डिफरेंस हम लोग लेंगे, ठीक है, तो ये साइन जो होगा 5 प्लस माइनस 0.2, ये यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगा। अगर मल्टीप्लाई कर देंगे इसको इधर माइनस को अंदर अगर डाल देंगे तो हो जाएगा माइनस फोर और ये प्लस माइनस बन जाएगा, माइनस प्लस बन जाएगा 0.1। इसमें देखिए आपको एक चीज़ दिख रहा होगा, इसमें कुछ ज़्यादा कुछ चेंज नहीं हुआ, ये सेम ही चीज़ है, प्लस माइनस 0.1 ही तो है ना, तो पिछले बार के जैसा ही हो गया, 5 प्लस माइनस 0.2 प्लस माइनस फोर प्लस माइनस 0.1। तो एरर जो दोनों में था वो तो पिछले बार के जैसा ही है, बस चेंज किस में हुआ है, फर्स्ट वाले में, है ना। जो मेरे पास मीन वैल्यू था उस ट्रू वैल्यू में मीन वैल्यू में चेंज आया है, बाकी एरर तो जो था वो वही है, ठीक है। तो ये इसीलिए जो एरर होता है वो डिफरेंस के केस में भी मैक्सिमम होता है जब दोनों को हम लोग ऐड कर देते हैं, और मिनिमम होता है जब हम दोनों को ऐड कर देते हैं, ठीक है ना। तो इसी वजह से ऐसा होता है, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा। एक छोटा सा एग्जांपल करते हैं इससे रिलेटेड। जो लेंथ है रेक्टेंगल का वो है 20 सेंटीमीटर्स और इसका जो एरर है, अनसर्टेनिटी है, वो है प्लस माइनस 0.5। तो लेंथ हम लोग लिख लेते हैं 20.0 प्लस माइनस 0.5 सेंटीमीटर, ठीक है। विड्थ जो है यानी ब्रेड्थ जो है वो है 15 centimetres plus minus 0.2 centimetres, 0.2 का अनसर्टेनिटी है यहाँ पे। तो कैलकुलेशन करना है डिफरेंस ऑफ साइड, साइड्स के डिफरेंस के बारे में। तो L minus B basically calculate करना है। तो L minus B का मतलब हो जाएगा 20.0 plus minus 0.5 minus 15.0 plus minus 0.2, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा 20.0 minus 15.0 plus minus 0.5 plus 0.2। Error को क्या करना है, ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा 5.0 प्लस माइनस, ये कितना हो जाएगा, 0.7 हो जाएगा। तो ये मेरा फाइनल Measurement आएगा। तो मेरा जो फाइनल Measurement है वो इस फॉर्म में रहेगा, ठीक है। आई होप कि ये आपको क्लियर होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक में, that is error in product. Product में किस तरह का एरर होगा? देखिए प्रोडक्ट में जो एरर होता है ना, वो एरर निकालने के लिए प्लस और माइनस जैसा नहीं होता, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। हम लोग इसको डिफ्रेंशिएशन से निकालते हैं, अच्छा खासा डिफ्रेंशिएशन इसमें यूज होता है, उसके हेल्प से हम लोग निकालते हैं। तो आप एक चीज़ मान के चलो कि अगर कोई Measurement है जो कि इस फॉर्म में है, ए बी के फॉर्म में, ठीक है ना, तो ये जो एरर होगा, मान लेते हैं कि y is equals to A B है ऐसा, तो जो भी एरर होगा इस y में, ठीक है, y का जो रिलेटिव एरर होगा वो इक्वल होगा a के रिलेटिव एरर प्लस b के रिलेटिव एरर से, ठीक है, ऐसा। तो y is equals to A B है, जो भी Measurement है वो Measurement इसके इक्वल है, ठीक है। तो जो भी एरर होगा y का रिलेटिव एरर वो इक्वल होगा a के रिलेटिव एरर प्लस b के रिलेटिव एरर से।
एक छोटा सा एग्जांपल करते हैं, आप इस स्टेटमेंट को पकड़ के चलो, यही स्टेटमेंट जो है वो मेन है, ठीक है। इसी स्टेटमेंट को आपको लेकर के चलना है, कैसे आया है कैसे नहीं आया वो हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। डिफरेंशिएशन मैथमेटिक्स की क्लास में आप लोग इसको डिस्कस कर सकते हो, ठीक है। आप इसको पकड़ के चलो यहाँ पे ऐसे, ठीक है। प्रोडक्ट के केस में ऐसा है, एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। लेंथ जो है और जो विड्थ है रेक्टेंगुलर फील्ड का वो इतना और इतना है, तो लेंथ हमारे पास है कितना, 20 प्लस माइनस 0.5, ब्रेड्थ कितना है 15 प्लस माइनस 0.2 मीटर्स मीटर्स, ठीक है। हमें क्या कैलकुलेट करना है, मैक्सिमम पॉसिबल एरर। इसमें जो मैक्सिमम एरर पॉसिबल है वो कितना होगा जब हम इस फील्ड का एरिया कैलकुलेट करेंगे। तो एरिया क्या होता है, एरिया होता है लेंथ टाइम्स ब्रेड्थ। तो एरिया का जो रिलेटिव एरर होगा वो सेम होगा किसके इक्वल, इसके रिलेटिव एरर प्लस ब्रेथ के रिलेटिव एरर के, ठीक है। तो यहां से हम बोल सकते हैं, क्योंकि हमें क्या निकालना है, मैक्सिमम पॉसिबल एरर क्या होगा एरिया में। एरिया में मैक्सिमम पॉसिबल एरर कौन है, यही तो है डेल्टा ए, यही ना है। मैक्सिमम पॉसिबल एरर जो हो सकता है एरिया में वो कौन होगा, डेल्टा ए होगा। तो हमें डेल्टा ए का वैल्यू पता करना है। ए का वैल्यू पता है क्या, बिल्कुल पता है, एल इंटू बी करेंगे, ठीक है। एल का वैल्यू पता है, बी का वैल्यू पता है, डेल्टा एल पता है, डेल्टा बी पता है, सब कुछ पता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, डेल्टा ए हमें फाइंड करना है। एरिया क्या होगा, L into B, that is twenty into fifteen. Then delta L क्या हो जाएगा, डेल्टा एल हो जाएगा हमारे पास 0.5 है, 0.5, और लेंथ कितना है 15, नहीं 20 है ना, प्लस डेल्टा बी कितना है 0.2 और ब्रेथ है कितना 15। इसे हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ से डेल्टा ए का जो वैल्यू आएगा वो आएगा 0.5 प्लस 0.2 बाय 20, यहाँ पे एलसीएम लेंगे हम लोग, 0.5 into fifteen plus 0.2 into twenty by LCM ले लिए 20 इंटू फिफ्टीन और इधर भी था 20 इंटू फिफ्टीन, तो ये दोनों रिड्यूस हो जाएंगे एंड हमारे पास जो एक्सप्रेशन बचेगा वो बचेगा delta A is equals to fifteen into five that is seventy five, C हो जाएगा seven point five plus four, right, four point zero. तो डेल्टा ए मेरे पास आ जाएगा 11.5।
तो मैक्सिमम पॉसिबल एरर मेरे पास जो है वो है 11.5 का, ठीक है। आई होप कि आपको ये क्लियर होगा। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, that is error in division. तो डिवीजन में भी जो एरर होगा वो सेम प्रोडक्ट के जैसा ही होता है, ठीक है ना। तो अगर कोई Measurement हमने लिया है y is equals to a by b, तो जो एरर होगा, तो जो रिलेटिव एरर होगा y का वो इक्वल होगा relative error in a plus relative error in b, ठीक है। माइनस मत कर दीजिएगा डिवीजन के वजह से, एडिशन ही होगा, ठीक है। तो ये डिवीजन के लिए क्लियर। छोटा सा एग्जांपल लेते हैं डिवीजन का। एक स्टूडेंट है जो डेंसिटी फाइंड करना चाहता है, किसका, एक इरेगुलर शेप्ड ऑब्जेक्ट है। फॉर्मूला है इसका density is equals to mass by volume. Mass है m, v है वॉल्यूम। तो जो ऑब्जेक्ट का जो मास है वो कुछ इतना मेजर करके आया है, m is equals to है 500 ग्राम्स। इसमें जो एरर है वो कितना आपको दिख रहा है, प्लस माइनस, अरे इसमें जो एरर है आपको वो कितना दिख रहा है, प्लस माइनस 0.5 ग्राम्स का। ओके, वॉल्यूम, वॉल्यूम कितना दिख रहा है आपको, वॉल्यूम जो है वो 250 है, 250 सेंटीमीटर क्यूब। एंड वॉल्यूम में जो एरर है वो कितना दिख रहा है हमें, प्लस माइनस वन का, तो प्लस माइनस वन सेंटीमीटर क्यूब। हमें फाइंड करना है डेंसिटी ऑब्जेक्ट का and its uncertainty using error propagation technique. तो डेंसिटी क्या होगा और उस डेंसिटी में एरर कितना होगा, ठीक है। तो डेंसिटी अगर हम कैलकुलेट करें तो डेंसिटी कितना हो जाएगा, this is mass by volume, तो this is equals to 500 by 250। तो 500 बाई 250 ये हमारे पास रिजल्ट निकाल के देगा 2। सो 2 ग्राम्स पर सेंटीमीटर क्यूब, ये क्या निकला, डेंसिटी निकला, ठीक है। तो जो डेंसिटी में एरर होगा, हम इस फॉर्मूला को यूज कर सकते हैं कि relative error in density is equals to relative error, relative error in mass plus relative error in volume, क्योंकि density is equals to mass by volume है तो ये फॉर्मूला अप्लाई होगा। ओके, ये हमें फाइंड करना है relative error in density. Density मुझे गिवन है 2, डेल्टा एम मुझे गिवन है 0.5 का, M का वैल्यू मुझे पता है 500 ग्राम्स प्लस वॉल्यूम में एरर मुझे पता है 1 एंड ये पता है 250, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, इधर इसका एलसीएम लेंगे, तो यहाँ से इधर आ रहे हैं हम लोग, तो delta density by two, error in density by two, ये हो जाएगा मेरे पास कितना, फाइव बाई एलसीएम ले लेते हैं 500 का, ये हो जाएगा 0.5 प्लस टू, तो that is 2.5 by 500, ये हो जाएगा 25 बाई 5000 एंड ये इक्वल हो जाएगा 1 अपॉन टू हंड्रेड के। तो अगर हम यहाँ से देखें तो जो डेंसिटी में एरर है वो हो जाएगा 2 टाइम्स 1 अपॉन टू हंड्रेड, क्योंकि ये वाला जो 2 था वो उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो error in density is 1 by hundred, तो error in density is 0.01, ये मेरे पास आ जाएगा डेंसिटी में एरर। तो जो भी एरर होगा डेंसिटी में वो इतना होगा 0.01 का, ठीक है। सो आई होप कि आपको ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। एक बात आपको हमेशा ध्यान में रखनी है कि आपको significant figures को हमेशा कंसीडर करना है, ठीक है ना। significant figures के बारे में आप लोग को हमेशा कंसीडर करना है, उसके बारे में आप लोग को हमेशा ध्यान में रखना है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। जैसे इस केस में अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे आपके पास वन सिग्निफिकेंट फिगर है, ठीक है। यहाँ पे भी आपके पास वन सिग्निफिकेंट फिगर है, ठीक है। फाइनल आंसर में भी आपके पास वन सिग्निफिकेंट फिगर होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है क्या। तो इन सारी चीज़ों का थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं, error in raising to power. अगर किसी का पावर रेज करते हैं तो एरर क्या होगा। तो जैसे कोई भी क्वांटिटी है y is equals to कुछ ऐसे है x raise to a y raise to b by z raise to c, ऐसा। तो जो भी रिलेटिव एरर होगा y का वो इक्वल होगा a times relative error in x plus b times relative error in y plus c times, plus करना है माइनस नहीं, ठीक है ना, रिलेटिव एरर इन z। अब ये हो क्यों रहा है? क्योंकि बेसिकली क्या हो रहा है कि एक छोटा सा एग्जांपल लेके देखते हैं, ठीक है। अगर हम बोलें कि कोई नंबर है वो इक्वल है टू का पावर थ्री इंटू थ्री का पावर टू बाय लेते हैं फाइव का पावर टू। तो इसका बोलने का मतलब ये है कि ये जो टू है, कोई भी एक क्वांटिटी है मान के चलते हैं, ठीक है, तो ये जो टू है वो थ्री टाइम्स मल्टीप्लाइड है, हम्म थ्री जो है वो टू टाइम्स मल्टीप्लाइड है, फाइव भी जो है वो टू टाइम्स मल्टीप्लाइड है, ठीक है। तो जब अब हम लोग रिलेटिव एरर लेंगे तो रिलेटिव एरर इसमें प्लस रिलेटिव एरर इसमें प्लस रिलेटिव एरर इसमें प्लस रिलेटिव एरर इसमें प्लस रिलेटिव एरर इसमें, ठीक है ना, इस तरीके से। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे इन सब के जगह पे हम लोग ना कुछ वेरिएबल्स लिख लेते हैं तो ज़्यादा आसान हो जाएगा, जैसे कि ए बी सी। तो ए को हम लोग तीन बार मल्टीप्लाई किए हैं, बी को दो बार मल्टीप्लाई किए हैं और सी को भी दो बार मल्टीप्लाई किए हैं। तो इसका जो एरर हो जाएगा वो हो जाएगा delta A by A plus इसके लिए क्या लिखेंगे, फिर से डेल्टा ए बाई ए, फिर से डेल्टा ए बाई ए। तो डेल्टा ए बाई ए कितने हो गए, तीन बार। फिर इसके लिए लिखेंगे delta B by B plus delta B by B, वही मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन वाला रूल निकाल रहे हैं, plus delta C by C plus delta C by C. तो डेल्टा ए बाई ए कितने बार है, तीन बार है, तो इसको लिखेंगे three times delta A by A plus two times delta B by B plus two times delta C by C. तो आई होप कि ये आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि जब हम लोग पावर रेज करते हैं तो इस तरह का फॉर्मेट हमें क्यों देखने को मिलता है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड एक छोटा सा एग्जांपल हम लोग समझते हैं कि एक स्टूडेंट है जिसको वॉल्यूम निकालना है एक स्फेयर का, उसका जो रेडियस है वो इतना है, ठीक है। तो कैलकुलेट करना है मैक्सिमम एरर कितना होगा, ठीक है। तो देखिए जो भी वॉल्यूम होता है वो वॉल्यूम क्या होता है, रेडियस का क्यूब होता है, ठीक है। तो रिलेटिव एरर इन वॉल्यूम क्या होगा, रिलेटिव एरर इन रेडियस। तो रेडियस का कुछ ऐसा हो जाएगा डेल्टा आर बाय आर, वही टेक्निक प्रोपेगेशन टेक्निक के हेल्प से। तो डेल्टा वी कितना है हमें फाइंड करना है, नहीं पता। वॉल्यूम कितना हो जाएगा, अगर रेडियस 1.5 है तो वॉल्यूम इसका क्यूब हो जाएगा, राइट। 15 का क्यूब 3375, डेसिमल लगेगा यहाँ पे, सी हो जाएगा 3.375 is equals to three times radius कितना है, मतलब रेडियस में जो एरर है that is 0.1 and radius है 1.5 का। तो यहाँ से ये दोनों तो डेसिमल्स कैंसिल रिड्यूस हो जाएंगे और ये फाइव टाइम्स में कट जाएगा, तो ये आ जाएगा वन अपॉइंट फाइव। तो मेरे पास जो एरर होगा वॉल्यूम में वो हो जाएगा three point three seven five by five. So error in volume निकल के आएगा zero point six zero point.
0.675। बट यहाँ पे हमें सिग्निफिकेंट फिगर के बारे में भी ध्यान रखना है। तो सिग्निफिकेंट फिगर यहाँ पे हमें क्या दिखा रहा है कि जो एरर था उसमें सिग्निफिकेंट फिगर कहाँ तक है, वन सिग्निफिकेंट फिगर है, राइट। तो हमारा जो फाइनल आंसर होगा उसका जो एरर होगा उस एरर में भी वन सिग्निफिकेंट फिगर तक के होने चाहिए, लेकिन हमें तो यहाँ तीन सिग्निफिकेंट फिगर दिख रहा है, तो हमें यहाँ तक का वैल्यू कंसिडर करना होगा। लेकिन क्योंकि आगे सेवन है तो सेवन को क्या करेंगे, इसको राउंड ऑफ करके लिखेंगे। तो हमारा जो फाइनल एरर होगा वॉल्यूम में वो हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन का। तो ये हमारा फाइनल आंसर होगा, मैक्सिमम एरर होगा जो वॉल्यूम में निकल के आएगा, that is zero point seven. Okay, so I hope ये एग्जांपल से आपको क्लियर हो गया होगा पावर वाला चीज, ठीक है। अब ये आपके लिए क्वेश्चन है कि वाईसी करवाइए, ठीक है, और पॉज कीजिए और थोड़ा सा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का कोशिश कीजिए। चलिए, आई होप हो गया होगा, हम लोग सॉल्व करते हैं इसको। एक Measurement है जो कि period of oscillation of a helical spring, कोई स्प्रिंग है हेलिकल शेप का और वो ऑसिलेट कर रहा है, इस तरह का कोई स्प्रिंग है, ठीक है, ये ऑसिलेट कर रहा है अप एंड डाउन, ठीक है। तो इसका कुछ रीडिंग निकाल के आया कि इसका जो टाइम पीरियड है, यहाँ पीरियड बोलने का मतलब क्या है, टाइम पीरियड टी, ऑसिलेशन, एक ऑसिलेशन करने में कितना टाइम लग रहा है, that is the time period. तो टाइम पीरियड वन, टी वन कितना निकल के आया, टू पॉइंट वन फाइव सेकेंड्स, ठीक है। दूसरे बार मेजर किए तो टाइम पीरियड कितना निकला, टू पॉइंट टू फाइव सेकेंड्स। तीसरी बार मेजर किए तो टाइम पीरियड कितना निकला, two point three six seconds. Fourth time measure किए तो टाइम पीरियड कितना निकला, टू पॉइंट फोर फाइव सेकेंड्स। फिफ्थ बार मेजर किए तो टाइम पीरियड आया टू पॉइंट फाइव फोर सेकेंड्स। कैलकुलेट करना है एब्सोल्यूट एरर क्या होगा, रिलेटिव एरर क्या है और परसेंटेज एरर क्या है। रिलेटिव या परसेंटेज एरर दोनों में से कोई एक चीज, या दोनों भी कैलकुलेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, पहले हम लोग फाइंड कर लेते हैं एब्सोल्यूट errors. तो हमारे पास एब्सोल्यूट वैल्यू तो है नहीं, ट्रू वैल्यू तो है नहीं, तो ट्रू वैल्यू कैसे निकालेंगे, इन सब का एवरेज लेके निकालेंगे, है ना। तो ट्रू वैल्यू जो होगा टी, ये कैसे निकलेगा, T one plus T two plus कहाँ तक, टी फाइव तक बाय फाइव। तो सबको ऐड कर लेते हैं, सबको ऐड करेंगे तो आ जाएगा टेन, टेन ट्वेंटी, ten twenty twenty five carry two five five ten seven seventeen carry one and this is ten eleven, तो इलेवन पॉइंट सेवन फाइव, तो eleven point seven five upon five, तो टी की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी two point two point three five, ये टी के वैल्यू है टू पॉइंट थ्री फाइव, ठीक है। अब देखिए क्योंकि ये टी है टू पॉइंट थ्री फाइव तो ये मेरा ट्रू वैल्यू हो जाएगा। एंड then अब हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग एरर को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो टी वन में जो एरर होगा, टी वन में जो एरर होगा इसका अगर हम लोग मॉड ले लें तो एब्सोल्यूट एरर मिल जाएगा क्या, तो इसका एब्सोल्यूट एरर कितना हो जाएगा, मॉडुलस ऑफ क्या एरर कितना निकलेगा, T minus delta T one, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, टी कितना है टू पॉइंट थ्री फाइव और sorry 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 delta T one नहीं टी वन, और टी वन कितना है टू पॉइंट वन फाइव। तो डेल्टा टी वन अगर हम निकालें तो डेल्टा टी वन का जो मॉड होगा वो कितना हो जाएगा, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आ जाएगा zero two twenty, zero point two आ जाएगा, राइट। सी आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो। इसी तरीके से अगर हम लोग डेल्टा टी टू कैलकुलेट कर सकते हैं तो डेल्टा टी टू कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दिस माइनस दिस, तो ये आ जाएगा two point one, so zero point one zero, right. ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो। आप लोग कैलकुलेट कीजिएगा, मैं बस ऐसे ही कैलकुलेट कर रहा हूँ, ठीक है। Then mod of delta T three कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दिस माइनस दिस कितना हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, राइट। तो zero point zero one. Then delta T four ये कितना हो जाएगा, दिस माइनस दिस, तो zero point one zero. And delta T five ये कितना होगा, ये आ जाएगा nine one, zero point one nine, zero point one nine. तो ये सारे एब्सोल्यूट एरर्स आ गए। रिलेटिव एरर क्या होगा, रिलेटिव एरर होगा delta T one by sorry delta T by T, यही तो होता है ना relative error, delta T by T. अब डेल्टा टी कैसे निकलेगा, डेल्टा टी कैसे निकलेगा, इन सब का एवरेज लेकर के, T one, T two, T three, T four, T five, delta T one, delta T two, delta T three, delta T four, delta T five, इन सब का जब हम लोग एवरेज ले लेंगे तो हमारा डेल्टा टी आएगा, ठीक है। तो इन सब का एवरेज ले लेते हैं तो डेल्टा टी हमारे पास आ जाएगा कितना, zero point two plus zero point one plus zero point zero one plus zero point one plus zero point one nine, मैं सिग्निफिकेंट फिगर कंसीडर नहीं कर रहा हूँ, आपको सिग्निफिकेंट फिगर कंसीडर करना है, राइट। ये कितना हो जाएगा, zero point three, zero point four, zero point five nine, zero point five nine, zero point six, तो जीरो पॉइंट सिक्स अपॉन फाइव, ये आ जाएगा जीरो पॉइंट वन टू, ठीक है। सो ये आ गया delta T zero point one two, and then जो टी है हमारा वो टी कितना है टू पॉइंट थ्री फाइव। तो मेरा जो फाइनल आंसर आएगा रिलेटिव एरर वो कितना आ जाएगा, इन दोनों को डिवाइड करने के बाद तो आ जाएगा ट्वेल्व डिवाइडेड बाय टू थर्टी फाइव। मैं इसे कैलकुलेटर से कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये जो रिजल्ट आएगा वो आएगा zero point zero point zero five one zero six, कुछ ऐसा रिजल्ट आएगा ये, ठीक है। तो रिजल्ट आ रहा है zero point zero five one zero six. अभी देखिए हमें सिग्निफिकेंट फिगर भी कंसीडर करना है, ठीक है ना। तो सिग्निफिकेंट फिगर कैसे कंसीडर करेंगे, यहाँ पे देखिए ये जो हमारा फाइनल आंसर आया, अभी ये आंसर आया कहाँ से है, ये जो आंसर है ये आया हमारा यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखो, अगर आप ऊपर, तो ऊपर आपको वन सिग्निफिकेंट फिगर दिखेगा और नीचे आपको इनफाइनाइट सिग्निफिकेंट फिगर देखेंगे, क्योंकि ये कोई Measurement नहीं है ना, five is not a measurement, तो Measurement नहीं है तो इसके इनफाइनाइट significant figures होंगे। तो हमारा जो आंसर होगा इसमें फाइनल, वो यहाँ तक सिग्निफिकेंस रखेगा। अभी हम लोग राउंड ऑफ नहीं करेंगे कम्प्लीटली, इसे रखेंगे for calculation purpose so that कि हमारा एरर कम आए, ठीक है ना। बट जो सिग्निफिकेंस है वो मेरा यहीं तक है, वन तक, ठीक है। तो इसको हम लोग नोट करेंगे, ठीक है। ये वन तक सिग्निफिकेंट रखता है, ठीक है। अभी अगर यहाँ पे देखिए टाइम पीरियड में, तो टाइम पीरियड कहाँ तक सिग्निफिकेंट रख रहा है, ऊपर अगर देखा जाए तो यहाँ पे फोर सिग्निफिकेंट फिगर है, है ना, ऊपर फोर सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं और नीचे इनफाइनाइट सिग्निफिकेंट फिगर है। तो मेरा जो टाइम पीरियड का जो फाइनल आंसर आएगा उसमें फोर सिग्निफिकेंट फिगर होना चाहिए, मतलब हम यहाँ तक कंसिडर कर सकते हैं टू पॉइंट थ्री फाइव जीरो यहाँ तक कंसिडर किया जा सकता है, ठीक है ना। अब जब डेल्टा टी बाई टी कर रहे हैं तो ऊपर यहाँ तक सिग्निफिकेंट है और नीचे यहाँ तक सिग्निफिकेंट है, राइट। तो जो मेरा फाइनल आंसर आएगा, ऊपर है वन सिग्निफिकेंट फिगर और नीचे है फोर सिग्निफिकेंट फिगर, तो आंसर में लोवेस्ट वाला यानी कि वन सिग्निफिकेंट फिगर होना चाहिए। तो वन सिग्निफिकेंट फिगर यहाँ तक, सिग्निफिकेंस यहाँ तक रख रहा है ये, इसके आगे नहीं, ठीक है ना। तो जो मेरा फाइनल आंसर आएगा रिलेटिव एरर का वो क्या आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव। ये परसेंटेज एरर जब कैलकुलेट करेंगे तो परसेंटेज एरर क्या होगा, परसेंटेज एरर हो जाएगा मेरा क्या, delta T by T into hundred percent, ठीक है। So delta T by T हमने क्या फाइंड किया था, zero point zero five zero five into हंड्रेड परसेंट, तो ये आ जाएगा मेरे पास फाइव परसेंट। तो मेरे पास जो परसेंटेज एरर निकल के आएगा वो फाइव परसेंट का निकल के आएगा। तो आई होप कि ये आपको क्लियर होगा। अगर यहाँ पे बोला गया होता मीन एब्सोल्यूट एरर फाइंड करने के लिए, मीन एब्सोल्यूट एरर फाइंड करने के लिए, तो ये क्या है, ये मेरा मीन एब्सोल्यूट एरर है, है ना। तो जब हम मीन एब्सोल्यूट एरर का फाइनल आंसर लिखेंगे तो हम ऐसा नहीं लिखेंगे, ध्यान में रखिएगा, आपको फाइनल आंसर हमेशा सिग्निफिकेंट फिगर को कंसिडर करके लिखना है। तो मीन एब्सोल्यूट एरर का फाइनल आंसर आपका 0.1 होता, ठीक है। 0.12 आपका आया है निकाल के, बट आप फाइनली जब इसका आंसर लिखोगे तो 0.1 लिखोगे। कैलकुलेशन के लिए आप यूज कर सकते हो, बट आपका जो फाइनल आंसर होगा मीन एब्सोल्यूट एरर का वो 0.1 होगा, 0.12 नहीं होगा, ठीक है। चलिए इसे आप लोग पॉज कीजिए वीडियो को एंड कैलकुलेट कीजिए। चलिए बनाते हैं इसको। तो किसी भी मटेरियल का जो डेंसिटी है क्यूब के शेप में, वो डिटरमाइन किया गया है तीन साइड्स को मेजर करके और उसके मास को मेजर करके, ठीक है। तो जो भी रिलेटिव एरर है मास और लेंथ में वो दिया हुआ है, ये और ये। तो जो मैक्सिमम एरर होगा डेंसिटी निकालने में वो कितना होगा। अच्छा, डेंसिटी क्या होता है? डेंसिटी जो होता है वो होता है मास अपॉन वॉल्यूम, हम लोगों ने अभी देखा। तो जो भी रिलेटिव एरर होगा डेंसिटी का वो किसके इक्वल होगा? Relative error of mass plus relative error of volume, ठीक है। अब वॉल्यूम में रिलेटिव एरर कितना है, अभी देखिए हमें नहीं पता ना रिलेटिव एरर, लेकिन रिलेटिव एरर और परसेंटेज एरर दोनों सेम ही चीजें हैं। आप रिलेटिव एरर बोलो या परसेंटेज एरर बोलो, दोनों सेम ही चीज है। तो ये जो पूरा क्वांटिटी आपको दिख रहा है, ये रिलेटिव एरर जो है, इसको हम परसेंटेज के फॉर्म में भी लिख सकते हैं ना, क्या इंटू हंड्रेड परसेंट तो लिख ही सकते हैं। तो यहाँ पे इसको हम लोग परसेंटेज का फॉर्म में लिख सकते हैं। तो डेल्टा दिस बाय दिस जो भी डेंसिटी होगा वो किसके इक्वल होगा, वो इक्वल होगा इसके परसेंटेज, यानी कि आ, ऐसे हम लोग कर लेते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं हंड्रेड से, ठीक है। तो this by this into hundred percent is equals to delta M by M into hundred percent plus delta V by V into hundred percent. तो ये percentage error in mass, percentage error in volume and percentage error in density, ठीक है। तो percentage error in density, percentage error in density किसके इक्वल होगा? परसेंटेज एरर इन मास के plus percentage error in volume के, ठीक है। तो जो भी ये है, ये परसेंटेज एरर इन मास कितना है, 1.5%, और ये कितना है 1%, ठीक है। तो परसेंटेज एरर इन डेंसिटी कितना है, ये हो जाएगा 2.5% का। तो ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। आई होप कि आपको क्लियर होगा। अच्छा, ये वॉल्यूम का परसेंटेज एरर नहीं है, सॉरी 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 सॉरी, ये मुझे दिया गया है लेंथ का परसेंटेज एरर, है ना। तो वॉल्यूम में परसेंटेज एरर कितना होगा, क्योंकि वॉल्यूम तो होता है एल क्यूब, है ना, एल क्यूब होता है। तो इसका अगर परसेंटेज एरर कैलकुलेट किया जाए वॉल्यूम का रिलेटिव एरर, तो ये हो जाएगा 3 times of delta L upon L, है ना। तो percentage error in length percentage error in volume का 3 टाइम्स होगा। परसेंटेज एरर इन वॉल्यूम जो होगा वो परसेंटेज एरर ऑफ लेंथ का 3 टाइम्स होगा। तो हम बोल सकते हैं कि जो वॉल्यूम का परसेंटेज एरर है वो 3 टाइम्स होगा लेंथ के परसेंटेज एरर के, ठीक है। तो लेंथ का परसेंटेज एरर 1% है, तो इसका जब 3 टाइम्स करेंगे तब वॉल्यूम का परसेंटेज एरर मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेरा आंसर आएगा वो 2.5 नहीं आएगा, 1.5% प्लस 3% दैट इज 4.5%। तो मेरा जो आंसर आएगा वो ये आएगा 4.5% आएगा, ठीक है। आई होप कि आपको ये क्लियर होगा, नहीं क्लियर होगा तो एक बार वापस आप रिपीट करके देखना, क्लियर हो जाएगा चीज़, ठीक है। पॉज कीजिए एंड खुद से बनाने का कोशिश कीजिए। चलिए सॉल्व करते हैं इसको। तो किसी भी सॉलिड का डेंसिटी है, ठीक है, सॉलिड बॉल है जिसका डेंसिटी को डिटरमाइन करना है एक्सपेरिमेंट में, डायमीटर गिवन है बॉल का with a screw gauge 0.5 mm and there are 50 divisions on the circular scale. Okay, तो स्क्रू गॉज एक अपरेटस है जो कि किसी भी चीज़ के डायमीटर को मेजर करने में हेल्प करता है, या फिर उसके छोटे छोटे चीज़ों का डायमीटर जो भी होता है सिलेंड्रिकल चीज़ों का, उसको मेजर करने में हेल्प करता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो दिया हुआ है कि जो स्क्रू गॉज है ना, उसका जो पिच है वो 0.5 mm है। अभी देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये हम लोग रख लेते हैं, हम लोग तब पढ़ेंगे जब हम लोग स्क्रू गॉज पढ़ेंगे, ठीक है ना, तो वहाँ पे ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो अभी हम लोग इसको थोड़ा स्किप कर देते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है। एंड वहाँ जब हम लोग पढ़ेंगे तब आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ, क्योंकि थोड़ा सा टर्म्स हैं कुछ जो आपको समझाना जरूरी है कि पिच क्या है, ठीक है ना, एंड uh, जो डिविजन्स हैं वो कैसे हम लोग कैलकुलेट करते हैं, इन सारी चीज़ों को लेकर के, ठीक है। हालांकि आप बनाना चाहो तो थोड़ा सा आप दिमाग लगा के यहाँ पे बना सकते हो, ऐसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ट्राई करके देखना, बाकी हम लोग डिस्कस करेंगे उस टाइम पे, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन एक बार आप बना के देख लो, पॉज करो एंड ट्राई करो बनाने का।
चलिए इसको करते हैं हम लोग। कॉपर वायर जो है वो स्ट्रेच कर दिया गया है 0.5% लॉन्गर, मतलब पहले जितना भी उसका लेंथ था उससे 0.5% थोड़ा लंबा स्ट्रेच कर दिया गया है। तो जो परसेंटेज चेंज आया उसके इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस में, अगर उसका वॉल्यूम चेंज नहीं हुआ है तो ठीक है, वो क्या होगा? तो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस में परसेंटेज चेंज हमें फाइंड करना है। तो देखिए रेजिस्टेंस क्या होता है, रेजिस्टेंस होता है रेजिस्टिविटी एल अपॉन ए, ये तो होता है resistance, rho L by A, पढ़ा है ना स्टैंडर्ड 9 में। देखिए मैं तो उम्मीद करके चल रहा हूँ कि आप स्टैंडर्ड 9 और 10 पास करके आए हो, ठीक है ना। तो 10 में आपने पढ़ा होगा कि रेजिस्टेंस जो होता है वो resistivity times length upon area होता है, ठीक है। अब ये क्या बोल रहा है कि 0.5% लंबा हो चुका है, ठीक है। तो चेंज कितना आया लेंथ में? देखिए रिलेटिव चेंज आप बोलिए या परसेंटेज एरर या रिलेटिव एरर बोलिए। देखिए एरर का मतलब क्या है? चेंज। मैंने बताया था ना कि चेंज कितना हुआ। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि 0.5% का चेंज आया है, ठीक है। तो 0.5% का चेंज आया है, तो जो भी चेंज आएगा लेंथ में वो किसके इक्वल होगा? डेंसिटी जो है, या यहाँ पे देखिए वॉल्यूम जो है वो अनचेंज्ड है, मतलब जो भी चेंज है वो वॉल्यूम में नहीं आया है। यहाँ पे हम एल लिख दिए, आर लिखना चाहिए था। चेंज इन रेजिस्टेंस किसके इक्वल होगा? Change in resistivity plus change in length plus change in area, ठीक है। इसके अभी हमें पता है कि रेजिस्टिविटी कांस्टेंट होता है, ये तो चेंज नहीं होता ना किसी भी मटेरियल के लिए, पढ़े थे हम लोग स्टैंडर्ड 10 में। तो जो मेरा फाइनल एक्सप्रेशन आएगा वो क्या आएगा? वो मेरे पास आएगा delta L by L plus delta A by A. अब यहाँ पे बोल रहा है कि जिसका वॉल्यूम है वो अनचेंज है। इस फॉर्मूला को अगर थोड़ा सा हम लोग मॉडिफाई कर दें, एल बाई एल से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दें, तो क्या हो जाएगा? Resistivity L square by A into L हो जाएगा क्या? तो इसको हम लोग लिख सकते हैं resistivity L square by volume, volume लिख सकते हैं ना इसको, ए एरिया इंटू लेंथ क्या हो जाएगा? वॉल्यूम हो जाएगा। तो वॉल्यूम में चेंज नहीं आ रहा, रेजिस्टिविटी भी कांस्टेंट है, ठीक है ना। तो चेंज किसके वजह से आ रहा होगा रेजिस्टेंस में? इस लेंथ के वजह से आ रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग, अ, जो फाइनल एक्सप्रेशन है वो फाइनल एक्सप्रेशन क्या लिख सकते हैं?
ये फाइनल एक्सप्रेशन हो जाएगा चेंज इन रेजिस्टेंस जो होगा वो किसके इक्वल होगा, 2 times change in length by length के, क्योंकि ये L का पावर 2 है ना, और वॉल्यूम और डेंसिटी दोनों कांस्टेंट हैं, तो इस हिसाब से जो, अ, अनसर्टेनिटी का जो, अ, प्रिंसिपल है वो क्या बोल रहा है, 2 आगे आएगा एंड लेंथ का रेस्पेक्टिव उसका जो, अ, रिलेटिव चेंज, वो रिलेटिव चेंज के एक, अ, के से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो डेल्टा आर अपॉन आर, ये हमें तो नहीं पता ना कि रेजिस्टेंस में क्या चेंज आ रहा है, ठीक है। तो रेजिस्टेंस में क्या चेंज है मुझे नहीं पता, रेजिस्टेंस पता है क्या? रेजिस्टेंस भी नहीं पता, रेजिस्टेंस हमें कैलकुलेट करना होगा। 2 टाइम्स लेंथ में क्या चेंज आया है, 0.5% का चेंज आया है। ये क्या है, इसको हम परसेंटेज लिख सकते हैं ना, इसको भी परसेंटेज लिख सकते हैं। तो इस पूरे एक्सप्रेशन को हम लिख सकते हैं क्या, percentage change in resistance is equals to 2 times percentage change in length. तो परसेंटेज चेंज इन रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, 2 टाइम्स, ये कितना गिवन है, 0.5%, तो परसेंटेज चेंज इन रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, 1%, राइट। तो रेजिस्टेंस में 1% का चेंज आया है, ठीक है। यहाँ पे ना ये ऑप्शंस थोड़े से उल्टे पुल्टे दिए हुए हैं, अब ना यहाँ पे इसको 0.5% कर लो, इसको 2% कर लो, इसको 1% कर लो और इसको 5% कर लो, ऐसे कर लो, ठीक है ना। ये थोड़ा उल्टा पुल्टा दिया हुआ था, आप ऐसे कर लो, आंसर आपका ये सी हो जाएगा 1%, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन जेईई मेन 2018 का है, आप लोग इसे पॉज कीजिए एंड बनाने का कोशिश कीजिए। चलिए सॉल्व करते हैं इसको। एक मटेरियल का डेंसिटी कैलकुलेट करना है, ठीक है ना। The density of material shape of a cube is determined by measuring 3 sides of the cube and its mass. If the relative density, relative errors in measuring the mass and length are respectively 1.5 and 1%. ये वही सेम तरह का क्वेश्चन है जो आपको पहले दिया गया था, है ना। इजी होगा, आसान होगा, ठीक है। तो लेंथ और मास का आपको परसेंटेज एरर गिवन है, ठीक है। तो डेंसिटी क्या होता है? डेंसिटी होता है मास अपॉन वॉल्यूम। तो जो भी रिलेटिव एरर होगा डेंसिटी का वो किसके इक्वल होगा? Relative error in mass plus relative error in volume. इसको परसेंटेज का फॉर्म में भी लिख सकते हैं। तो percentage error in density equal होगा percentage error in mass plus percentage error in volume, ठीक है। तो परसेंटेज एरर इन डेंसिटी आपको गिवन है क्या? नहीं गिवन है, ये हमें कैलकुलेट करना है, राइट।
ये किसके इक्वल होगा? परसेंटेज मास यहाँ गिवन है 1.5%, 1.5%। ये value percentage error in volume calculate करना पड़ेगा। सो वॉल्यूम क्या होता है? एल क्यूब होता है। तो percentage error in volume, sorry relative error in volume क्या हो जाएगा? 3 times relative error in length. तो हम बोल सकते हैं इसको परसेंटेज का फॉर्म में जब लिखेंगे तो बोलेंगे परसेंटेज एरर इन वॉल्यूम जो होगा वो 3 टाइम्स होगा परसेंटेज एरर इन लेंथ के, and percentage error in length आपको गिवन है दैट इज 1%, ये हो जाएगा 1%। तो परसेंटेज एरर इन वॉल्यूम जो होगा वो 3 इंटू वन परसेंट हो जाएगा, तो परसेंटेज एरर इन वॉल्यूम हो जाएगा 3%। इसे यहाँ सब्स्टिट्यूट कर देंगे तो दिस इज 3% एंड ये हो जाएगा 4.5% के इक्वल। तो दिस इज आवर आंसर। ये सेम क्वेश्चन था जो हमने अभी जस्ट सॉल्व किया था, राइट? रिपीट हो गया, ओके कोई बात नहीं। सो आई होप कि ये आपको क्लियर हुआ होगा अच्छे से कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, ठीक है ना, कैसे एरर कैलकुलेट करना है। और भी बहुत सारे क्वेश्चंस लेकर के आएंगे, तो आगे तो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं तो वो लोग हम लोग अगले नेक्स्ट सेक्शन के लिए रखे हैं, इस सेक्शन के लिए नहीं। तो इस वीडियो में इतना ही। आप कुछ क्वेश्चंस मैं अपलोड कर दूंगा, KYC वाले क्वेश्चंस, तो आप लोग उसे ज़रूर बनाइएगा। धन्यवाद।